Hi guys welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? तो मैं आ गई हूँ स्कूल से वापस। तो मैं इसी तरह से पैक होके जा रही हूँ। इस बार मैं जब से स्कूल गई हूँ मैंने मास्क लगाया है। वैसे मास्क अब कोई भी नहीं लगाता, बहुत कम लोग हैं जो मास्क वगैरह लगा के रखते हैं, बट मैं अभी लगा रही हूँ, मुझे आदत भी हो गई है। और मैं यहाँ पे आते ही सबसे पहले कपड़े चेंज करती हूँ, क्योंकि मुझे बाद में अरू को नीचे से लाना होता है, तो मैं वो सारे कपड़े वपड़े सब उतार लेती हूँ जो मैं पहन कर गई थी, क्योंकि बाहर रहती हूँ, बहुत सारे बच्चों में रहती हूँ और अभी भी बीमारी पूरी तरह से सही नहीं हुई है, तो अरू के तरफ से मैं पूरी मतलब केयर रखती हूँ कि कुछ भी दिक्कत ना हो। और ये जो मेरी जर्सी वगैरह मैं कम से कम दो दिन पहन लेती हूँ मैं, फिर मैं उसे सोनिया से धुलवा लूँगी। और ये ड्रेस भी मैंने काफ़ी टाइम बाद पहनी और मुझे अब महसूस हो रहा है कि वेट बहुत कम हो गया है, क्योंकि इस ड्रेस में बहुत कम लग रहा है। लंच वगैरह रख दूँगी रसोई में, जिसको सोनिया आके धो देगी। और मैं बिल्कुल गर्म पानी लेके जाती हूँ स्कूल के लिए भी, वहीं पीती हूँ गर्म पानी, क्योंकि ठंडा पानी तो ठंड में वैसे भी नहीं अच्छा लगता, मुझे गर्म पानी पीने का वैसे भी शौक है। यहाँ मैं कर लूँगी अपने बालों को कॉम, चाहे आप कितनी भी चोटियाँ बना लो, खुले कर लो, बाल तो बिल्कुल बेकार से ही हो जाते हैं स्कूल में, क्योंकि आप शॉल वगैरह अगर लेकर रखते हो तो बाल तो बिल्कुल ख़राब हो जाने हैं। थोड़ा सा मेरा लुक इस वक्त आंटी जैसा हो गया है, बट कोई बात नहीं, क्योंकि अभी तो मुझे दोपहर में बस आराम करना है, थोड़ा सा अरू को खिलाना है। शूज़ वगैरह, सॉक्स वगैरह सॉरी मैं उतार लेती हूँ अब, और <laughs> अच्छा फील करती हूँ इस वक्त, क्योंकि फटाफट बहुत कर रही होती हूँ, क्योंकि मुझे अरू को नीचे से लाना होता है। एक बार मैं घर आ जाऊँ उसके बाद मेरे से बिल्कुल भी नहीं रुका जाता अरू के लिए। अब मैं करूँगी अपने कपड़े चेंज कर लूँगी हाथ मुँह धो के, और फिर मैं सबसे पहले तो चेंज कर लूँ यहाँ पे अपना जो सोफ़े के कवर है ना, अरुण बहुत ज़्यादा इनको ख़राब करके चले जाते हैं, मतलब उनको सही नहीं करते हैं वो। और मुझे जब मैं घर में आती हूँ तो कमरा डिसबैलेंस सा मिलता है, जबकि वो आते हैं उनको इतना अच्छा मिलता है, बट मेरे आने पे मुझे सब कुछ इधर उधर मिलता है। सबसे पहले मैं उसको सही करती हूँ, क्योंकि मुझे तसल्ली नहीं मिलती। अगर मुझे तसल्ली मिल जाती है तो उसके बाद मैं धीरे धीरे काम करती हूँ। मैं जाती हूँ कपड़े चेंज करने। सो मैं कपड़े चेंज करके आ गई हूँ। मैं स्कूल के लिए अलग जर्सी रख लेती हूँ, घर के लिए अलग रख लेती हूँ। घर वाली तो मुझे ज़्यादा टाइम पहननी ही नहीं होती है, ये तो ये सोच लो कि शाम शाम का टाइम है जब मैं इसको पहनती हूँ, वो इसीलिए मैं इनको दो दिन निकाल देती हूँ, कभी कभी तो एक दिन और एक्स्ट्रा कर लेती हूँ। तो जब मुझे ये गंदी लगती है तो मैं धुलवा लेती हूँ ना, ऐसा नहीं है मेरा डेली चेंज करना जर्सी वगैरह मैं नहीं करती। तो मैं गाजर का हलवा गर्म कर लाई थी कि मैं गाजर का हलवा खाऊंगी, तो मैंने गर्म करने के बाद ही मैं जाऊँगी अरू को लेने, क्योंकि अभी अरू मतलब थोड़ी सी वो भी सेटल हो जाएगी और मैं अभी जो बाहर से आई हूँ पाँच दस मिनट ऊपर हो जाते हैं, तो थोड़ा सा सही रहेगा मेरे बच्चे के लिए। तो अब मैं जाऊंगी उसको लेने, और उससे पहले कान्हा जी का पानी कर दूँ, क्योंकि अरुण भी कान्हा जी का पानी करना भूल जाते हैं। मैं सुबह बर्तन धो के पूजा कर जाती हूँ, कभी कभी अरुण भी करते हैं, बट फिर भूल जाते हैं। तो अब मैं जाती हूँ मेरी बच्ची को लेने फटाफट से, और मैं अपनी बाबू को लेकर फटाफट आ जाऊँगी। सो ये है मेरा बच्चा जो फटाफट से मम्मा के पास आ गया।
बहुत खुश हो जाती है वो जब मैं उसको लेके आ जाती हूँ, क्योंकि पूरा दिन एक तो उसको अपना रूम बहुत पसंद है, रूम में आती नहीं है, तो जब मम्मा के पास आ जाती है तो बहुत ज़्यादा खुश रहती है मेरी बेटी। इस वक्त तो काफ़ी देर तक तो मैं मतलब उसको पुचकारती रहती हूँ, ऐसे करती रहती हूँ, क्योंकि बिल्कुल ऐसा रहता है कि कितने घंटों बाद वो मुझे मिली है। सुबह मैं निकल जाती हूँ घर से सात बजे और फिर दो बजे करीब मैं उससे मिल पाती हूँ। <laughs> तो देखिए वो ऐसी खुश हो रही होती है, इतनी एक्साइटमेंट होती है उसको। तो मुझे आके उसके कपड़े एक्चुअली चेंज इसलिए करने पड़ते हैं क्योंकि मम्मी दीदी को ज़्यादा नहीं पता कि उसको क्या चीज़ पहनानी है क्या नहीं, क्योंकि ये टोपा वगैरह उसके छोटा है और मोजे वाले उसके ढीले हैं, तो इसलिए मतलब वो जो कुछ ऐसा अगर पहना देते हैं तो आके मैं सबसे पहले उसके कपड़े चेंज कर देती हूँ, तो उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। तो आके उसके कपड़े डायपर वगैरह मैं चेंज करती हूँ, उसके बाद ही उसके साथ खेलती हूँ मैं। तो अब वो बिल्कुल खुश हो रही है, उसको कैमरा लगा दिख रहा है। अब वो इस तरह से मतलब अजीब अजीब सी हरकतें करने लगी है, नई नई चीज़ें एक्सप्लोर कर रही है वो। और उसकी जब नज़र पड़ जाएगी ना हलवे पे, फिर तो वो बहुत ज़्यादा उधम करने वाली है। एक उसने नई चीज़ सीखी है, वो गर्दन हिला के अब नई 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 करने लगी है। जैसे मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ तो अभी वो मेरे पास बैठकर गर्दन हिला रही है, नई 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 कर रही है और उधम कर रही है पूरा। धीरे धीरे अरु की ग्रोथ हो रही है और मेरा बेटा येलो कलर में बहुत प्यारा लगता है, बहुत प्यारा, उस पर येलो कलर बहुत जचता है। शुरू से ही मैंने देखा है कि येलो कलर में मेरी बेटी बिल्कुल निकल के आती है। तो मैं उसके टोपा वगैरह सब ले आई हूँ, जो जो मुझे उसका चेंज करना है। देखिए अब भी उसी की आवाज़ आ रही है, कैसे फुड़की बजा रही है। और मैं बीच बीच में थोड़ा थोड़ा खाती रहूँगी और बाबू के मैं कपड़े चेंज कर दूँगी, डायपर वगैरह, जिससे वो रिलैक्स हो जाए और अच्छे से खुश रहे, बढ़िया करके मौज मारे। तो अब ये टाइम है इवनिंग का, मैं अब उठी हूँ शाम के चार या पाँच बज रहे होंगे। मैं बहुत ज़्यादा नहीं सोती, पंद्रह बीस मिनट की नींद लेती हूँ। तो आप मेरे को शक्ल से देख सकते हो कि सोने के बाद में मैं बिल्कुल फ्रेश फील नहीं करती हूँ, क्योंकि मुझे दिन में सोना इतना ख़ास अच्छा नहीं लगता, मैं थकी सी ही हो जाती हूँ जबकि सोकर। बहुत से लोग मैंने देखा है दिन में सोकर फ्रेश होते हैं और मैं थकती हूँ दिन में सो के, क्योंकि मुझे नींद नहीं आती। पाँच पाँच मिनट में मेरी नींद टूटती रहती है, इसकी वजह से मेरी जो नींद है दिन की वो हमेशा बहुत ख़राब होकर और बहुत डिस्टर्ब होकर रहती है। बट अरु आराम से सो रही थी मेरे बराबर में, उसके साथ कोई सोता रहे ना तो वो और अच्छे से सोती है, और रजाई वगैरह से उसको काफ़ी गर्माहट मिल रही थी। अब मैं उठ के चाय बनाने का सीन देखती हूँ, क्योंकि इस वक्त मैं थोड़ा सा आराम से उठती हूँ जिससे वो उठ ना जाए, क्योंकि चाय वाय बनाते टाइम अगर वो उठ जाएगी तो वो बिल्कुल भी चाय नहीं पीने देगी। उसे चाय का बहुत शौक आता है, चाय के लिए बहुत वो करती है। तो अब मैं बना के ले आऊँगी अपनी चाय। चाय शाम को मैं कभी-कभी बिस्कुट भी ले लेती हूँ, कभी-कभी ब्रेड ले लेती हूँ। तो सबसे पहले कान्हा जी को भोग कर देती हूँ मैं, जो भी मैं खाती पीती हूँ। तो अब मैं ब्रेड ले आई थी एक, मैं एक ब्रेड खा लूँगी और चाय पीऊँगी। बट चाय ना बहुत मीठी सी हो गई थी, तो इतना दिल तो नहीं कर रहा था मेरा, बट फिर भी शाम के टाइम मुझे भूख भी लग जाती है, क्योंकि स्कूल से आके मुझे कुछ खाने की आदत नहीं है। दस बजे हम लोगों का लंच हो जाता है, तो तभी हम एक दो रोटी जो भी ले जाते हैं वो खा लेते हैं, फिर उसके बाद कुछ भी नहीं खाते। तो शाम के फिर दस बजे से शाम के पाँच बजे तक तो बेशक थोड़ी सी भूख तो लगी आती है, हमें तो लग जाती है, बाकियों का मुझे नहीं पता।
तो आज मैं बना रही हूँ कड़ी, इसकी मैंने रेसिपी शेयर नहीं करी, अगर आप लोग कहेंगे तो मैं कर दूँगी, बहुत सिंपली बनाती हूँ मैं। तो आज मेरा कडी चावल बनाने का मन था तो मैंने बनाना शुरू कर दिया है कडी चावल, और जल्दी बन जाती है, दो जनों के लिए मैं इतना टाइम नहीं लगता। तो इस तरह से देखिए मैं इस तरह से छौंक लगाती हूँ, तो ऐसे दिख रही थी मेरी कड़ी जो सच में बहुत टेस्टी बनी थी। और यहाँ मेरी बेटी का भी वॉइस ओवर आप लोगों को मिल रहा होगा। ये इसका ये निकल चुका है, ढीला हो गया, इसको मुझे सही कराना है।
उठी उठी हो गई मेरे बेटा की, मेरे बेटा की उठी उठी हो गई। चाय पर ध्यान है आपका, चाय पे ध्यान है आपका, देख रही है मम्मा, मम्मा देख रही है फिर तो चाय पर ध्यान में बेटा का है बेटा।
तो और उठ गई है लगभग ढाई घंटे के करीब सो ली। और अब इसकी जो आँखें है ना सिर्फ चाय पर टिकी हुई है, ये बहुत ज़्यादा क्रेज़ करती है चाय का, मुझे लग रहा है माँ पर ही जा रही है, कुछ चीज़ों पर तो माँ पर जा रही है। <laughs> इसको पता चल गया है खाने पीने की चीज़ों का, तो ये बहुत ज़्यादा रिएक्ट करने लगी है उनकी चीज़ों पर। पापा से बात कर ले, पापा से बात, पापा से बात भी कर लो, पापा से बात भी कर लो। इसने एक बहुत प्यारी स्माइल से हंसना शुरू करा है, मतलब धीरे धीरे मैं इसकी चीज़ें नोटिस कर रही हूँ और मतलब ये सब चीज़ें मुझे आगे तक देखनी है, जैसे जैसे धीरे धीरे बड़ी होगी और ये सब होगा, बहुत मज़ा आने वाला है। चलो पहले आपकी पापा से वीडियो कॉल करा दे मम्मा, करा दे मम्मा पापा से वीडियो कॉल। चलो बाय बाय बाय। <laughs> Hey guys, good evening. Good evening कर दो बाबू, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग कर दो, करो। अरु अब थोड़ा थोड़ा बोलने लगी है, आ करने लगी है। तो इस बार जो व्लॉग है काफ़ी लेट हो गया, तो ये वाला व्लॉग भी मैं बहुत टाइम से एडिट नहीं कर पाई। तो अरु की पार्टी भी मैंने कर दी और पार्टी बहुत अच्छी हुई है, मुझे शगुन भी मिला था। एक्चुअली स्कूल में शगुन मिलता है जब कोई मटर्निटी के बाद वापस आता है, तो वो पैसे भी मैंने अरु के उसमें ही रख दिए। तो अरु अब बहुत उद्यम करने लगी है। तो इस बार काफ़ी दिन बाद ऐसा हुआ कि व्लॉग नहीं आ पाए, तो मैंने सोचा इस व्लॉग को मुझे आज एडिट करना है, तो इसको एंड तो कर दूँ मैं, ये एंड नहीं हुआ था। अब इसको घूमने की लग रही है, मैं इसको थोड़ा सा भी टहलवाऊंगी। और अरुण तो अभी नहीं आए, खाना मैंने बना दिया है। अरुण की भी तबीयत सुबह थोड़ी सी ठीक नहीं थी, एकदम से दिल्ली में मौसम काफ़ी चेंज हो गया, मतलब बारिश की वजह से। क्या हुआ, नहीं बात करनी? <laughs> बस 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 बस।
और मैं काफ़ी खुश हूँ क्योंकि मुझे एक और कोलैबोरेशन मिली है। इस बार मुझे पेड मिली है, पिछली बार मुझे बार्टर मिली थी और बहुत जल्दी मुझे दूसरी कोलैबोरेशन मिल गई और काफ़ी बड़े ब्रांड की मिली। तो मतलब मुझे अच्छा लग रहा है कि जो मेरा करियर है वो सही राह पर है। कुछ दिन बाद अरू पूरी तरह से मेरे व्लॉगों में आई करेगी, बढ़िया तरीके से बोलती हुई, आ, बोल देना, आ आ, नहीं, अभी नहीं अभी नहीं। <laughs> तो ये व्लॉग आपको कैसा लगा? छोटा है बट थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है तो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। हाँ मैं बाकी कुछ शूट नहीं कर पाई इसकी पार्टी का, क्योंकि स्कूल में अभी इस तरीके से अलाउड नहीं है और मुझे भी मतलब इतना कुछ है नहीं कि मैं स्कूल का कुछ कंटेंट लूँ, क्योंकि वो मेरा है भी नहीं तो मुझे ज़रूरत नहीं लगती। बाकी मैं पिक्चर ज़रूर ऐड ऑन करूँगी एक दो तो आप देख लीजिएगा। चलिए बाय बाय कर दो। बाय शब, मम्मा के चैनल को सब्सक्राइब कर दो। कह दो, मम्मा के चैनल को सब्सक्राइब कर दो। नहीं नहीं कर दो, चलो। नहीं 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 नहीं। और उस वजह से नहीं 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 करने लगी है। नहीं नहीं कर देना। नहीं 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 नहीं। कुछ नहीं कर रही अभी। <laughs> Bye guys.